आज की वीडियो में दूस्तों हम Instagram के 3 सेटिंग बताने वाला हैं जिससे आप Instagram पर Reels को वाइरल कर सकते हो दूस्तों ये सेटिंग ओन करने से आपके Instagram की Reels 100% वाइरल होगी for example मैं बताने वाला हूँ दोस्तों मेरे आकाउंट पर पिछले साथ दिनों से बहुत ज़्यादा रिच और फोलोवर्स बढ़ रहे हैं दोस्तों यहाँ पर मैंने इस ट्रिक को अपलाई करके बहुत सारे फोलोवर्स को इंक्रीज भी किया है और दोस्तों लाइक को भी इंक्रीज किया है तो इस वीडियो को पूरा जरू दिखिए और दोस्तों नए होते चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाईए यहाँ पर इंस्टाग्राम को ओपन करके दोस्तों यहाँ पर मैं बतातेता हूँ मेरे दूसरे अकाउन पर आपको यहाँ पर मैरे और रहे साथ दिन का बता देता हूँ दोस्तों यहाँ पर पिछले साथ दिन का में बता देता हूं कि दोस्तों यहाँ पर मेरे देख सकते हैं यहाँ पर ग्राफ किस तरीके से देखने को मिल रहा है यहाँ पर आप देख सकते हैं इसको मैं साथ दिन का कर लेता हूं और आपको में बता देता हूं यहाँ आप कर करके Update पर क्लिक करकिए आप देख सकते हैं यहां पर 13,000, से भी ज़्यादा रिच ओ देखने को मिल रही है आप देख सकते हैं, 13 million से भी रीच जादा देखने को मिल रही है पिछले साथ दिनों में. इस तरीके दूस्तों यहाँ पर आपको सबसे पहले क्या करना है? यहाँ पर दूस्तों आपको Profile बाले Option पर क्लिक करना है. क्लिक करने के बाद दोस्तो सबसे पहले आपको सेटिंग वाले उपसर पर क्लिक करना है फाइली सेटिंग जो करनी है दोस्तो इसके लिए आपको सेटिंग पर क्लिक करके प्राइवेसी का उप्शन देखने को मिल रहा है प्राइवेसी पर क्लिक करना है जैसे ही प्राइवेसी पर क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा Reels and Remix का Option यहाँ पर आप देख सकते Reels and Remix का Option देखने को मिल रहा है इस पर क्लिक करना है जैसे क्लिक करें दोस्तों यहाँ पर तीनों सेटिंग को ओन कर देना है यह ओफ रहेगी आपको इन तीनों को ओन कर देना है चालू कर देना है सिंपले दोस्तो चालू करने के बाद आपको बैक आना है दूसरी सेटिंग क्या करना है यहाँ पर दोस्तो आपको प्राइवेट अकाउंट नहीं रखना है यहाँ पर पब्लीक अकाउंट रखना है दोस्तो प्राइवेशी पर क्लिक करके इसे प्राइवेट नहीं रखना है इसे पब्लिक रखना है तो इसके लिए दोस्तो इसको बंद करके रखना है चालू नहीं रखना है बंद करके रखना है उसके बाद दोस्तो थर्ड सेटिंग क्या करने है थर्ड सेटिंग करने के लिए दोस्तो आपको त्री डोट पर क्लिक करना है सेटिंग पर क्लिक करना है क्लिक करने के बाद दोस्तों सबसे नीचे आना है और यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर इसको professional account बना लेना है दोस्तों professional account बनाने के लिए account पर क्लिक करना है यहाँ पर account का option देखने को मिल रहा है account पर क्लिक करना है लिचे आपको switch to type of professional account क्लिक करके इसे professional account बना लेना है जैसे ही दोस्तों आपका professional account बनता है आपका account business account बन जाएगा और दोस्तों आपको यह पर edit profile, add tool और insight का option देखने को मिल जाएगा और इस तरह के दो professional dashboard देखने को मिल जाएगा और दोस्तों reals update करने के लिए आपको reals viral करने के लिए सब से इन आसान तरीका बता देता हूँ और दोस्तों आपको remix reals बनाने है तो simply दोस्तों आपी नए update में remix का option आया है new वाला तो दोस्तों आपको remix किस तरीकी से करना है मैं बता दिता हूँ यहाँ पर फोड़े पहले music को कम कर लेते हैं Reels के option पर जाते हैं यहाँ पर 3.0 पर click करने के बाद दूस्टो आपको जियो remix का option देखने को मिल रहा है यह वाला remix का option देखने को मिल रहा है remix करके video upload कीजी 101% आपको viral होगी video मैने इस account को check कर लीजी इस तरीके से मैंने वीडियो दा लिए और 101% मिलियंस पर व्यू गई है और दोस्तों आपको यहां बर पहीं बता देता हूं लाइप को आप देख सकते हैं यहां पर मैं मिलियंस पर व्यू गई है आप देख सकते हैं नीचे की साइड मिलियंस पर व्यू देखने को मिल जाए आप देख सकते पांच मिलियन 11 मिलियन इस तरीके से इस वीडियो इस अकाउंट पर व्यूज गए हैं आप देख सकते 30 वीडियो अप्लोड है और दोस्तों अभी यहां पर बहुत जादा वायरल चल रही है इस तरीके की रिल्स मैंने सारी इस तरीके से डाली है आप भी डाल पर फूलो नहीं किया हो तो इस तरीके राप पर फूलो का लिजी मिल्टे दूस्तों अग्री वीडियो में